सो गाइस अगर आप भी चाहते हो कुछ इस प्रकार से अपना सेटअप को रेडी करना, वो भी जीरो इन्वेस्टमेंट में, तो गाइस ये वीडियो को जरूर देख लेना। इस वीडियो देखने के बाद यहाँ पे आपका एक भी रुपये का इन्वेस्ट नहीं होने वाला, एक भी रुपये खर्च नहीं होने वाला और आप भी कुछ इस प्रकार से अपना सेटअप को बना सकते हो। गाइस देख सकते हैं साइड में दोनों तरफ देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा होगा और कितना प्रोफेशनल टाइप का मेरा सेटअप लग रहा होगा। और यहाँ पे बात करें खर्च की, तो आपको यहाँ पे एक भी रुपये का एक्स्ट्रा खर्च नहीं होने वाला है। आप जहाँ पे भी वीडियो शूट करते हो, अगर आप आउटडोर में वीडियो शूट करते हो या तो कोई रूम में बल्ब के सामने या तो कोई लाइट के सामने वीडियो शूट करते हो, तो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा खर्च एक भी रुपये का नहीं होने वाला। आप उसी सेटअप में कुछ इस प्रकार से अपना भी सेटअप बना सकते हो। इस तरीके से मेरे सेटअप में काफी कलरफुल दिख रहा है, उसी तरीके से आप भी अपने सेटअप को काफी कलरफुल और अट्रैक्टिव बना सकते हो और यहाँ पे आपका एक भी रुपये का एक्स्ट्रा खर्च नहीं होने वाला है। तो गाइस वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है और ये वीडियो खासकर एक भाई के डिमांड के ऊपर बनाया गया है, क्योंकि एक भाई कई दिनों से मुझे कमेंट कर रहे थे कि भाई आप इसके ऊपर एक वीडियोस बनाओ। गाइस अगर आप में से किसी को कोई डाउट हो या तो किसी टॉपिक के ऊपर वीडियोस चाहिए तो बेफिक्र आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, जहां तक हो सके मैं आपका जरूर हेल्प करूंगा। तो गाइस सब कुछ मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे आपको करके बताने वाला हूँ कि क्या वो सीक्रेट राज है जिसकी वजह से मैं अपने वीडियो को काफ़ी अट्रैक्टिव बना लेता हूँ और जो मेरा बैकग्राउंड दिख रहा है ये भी काफ़ी अट्रैक्टिव दिख रहा है। आखिर क्या ये राज है, तो चलिए आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपको भी इस प्रकार से सेटअप को रेडी करना है।
तो गाइस यहाँ पे आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे और यहाँ पे आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि मेरा जो भी ये दिखता है इस प्रकार से स्टूडियो, वो एक एडिटिंग का कमाल है, ठीक है। मैं कोई भी मतलब पैसा इन्वेस्ट नहीं किया हूँ, अपना सेटअप को कुछ अच्छा से तरीके से नहीं बनाया हूँ, सब मैं एडिटिंग करके वैसा करता हूँ। तो चलिए आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको भी एडिट करना है ताकि आपका भी सेटअप देखने में कुछ इस प्रकार से इंटरेस्टिंग लगे। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं मैं काइन मास्टर एप्लीकेशन का यूज़ करता हूँ। तो मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ कि मैं किस तरीके से वीडियो एडिट करता हूँ। तो यहाँ पे क्रिएट न्यू के ऊपर क्लिक करके सबसे पहले कोई एक वीडियो को ले लेते हैं जो कि नॉर्मल वीडियो है। तो यहाँ से हम सिक्स नाइन रेशियो में वीडियो ले लेते हैं। उसके बाद यहाँ से अपने वीडियो को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो गाइस देख सकते हैं ये जो मेरा वीडियोस है ये नॉर्मल वीडियो है, ठीक है। इसमें मैं कोई भी एडिटिंग वगैरह नहीं किया हूँ, मतलब इसमें कुछ भी चीज़ यूज़ नहीं किया हूँ। ये मेरा एक नॉर्मल वीडियो से कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। बट गाइस यही वीडियो को मैं एडिट करके अच्छा तरीके से बना लेता हूँ ताकि मेरा स्टूडियो जो है वो सेटअप जो है देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं कि आखिर इसके लिए मैं करता क्या हूँ। तो सबसे पहले इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से जाके कलर और फिल्टर का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कोल्ड का ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पे सेकंड नंबर में। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से सी जीरो वन और सी जीरो टू जो दो कोल्ड यहाँ पे दिख रहा है, दो फिल्टर दिख रहा है, दोनों में से किसी को आप यूज़ कर सकते हो। वो आपके वीडियो पे डिपेंड करता है कि कौन सा आपके वीडियो में अच्छा लगे। तो गाइस यहाँ पे मैं सी जीरो वन को भी यूज़ करता हूँ और सी जीरो टू को भी यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं सी जीरो वन के ऊपर क्लिक किया तो इस प्रकार से दिख रहा है और यहाँ पे सी जीरो टू के ऊपर क्लिक करते हैं तो कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ से सी जीरो वन के ऊपर हम क्लिक कर दिए। उसके बाद यहाँ से जो इसका कैपेसिटी है इसको थोड़ा कम कर देना है। तो चलिए यहाँ से हम 83 पर रख देते हैं, 82 पर। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ से फिल्टर में यहाँ पे बैक आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एडजस्टमेंट का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ से आप अपने वीडियो को काफ़ी अच्छा बना सकते हो। उसके लिए आपको करना है कि ब्राइटनेस यहाँ से पाँच माइनस कर देना है। आपको अपने वीडियो के हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट करना है। तो मेरा देख सकते हैं मैंने पाँच माइनस कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो कॉन्ट्रास्ट का ऑप्शन दिख रहा है इसको यहाँ से आपको बढ़ा देना है थोड़ा।
पंद्रह से बीस के बीच में आप इसको रख सकते हो। तो यहाँ से मैंने सत्रह कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो सेचुरेशन दिख रहा है इसको भी यहाँ से बढ़ा देना है। अगर आपका कॉन्ट्रास्ट सत्रह है तो इससे मतलब पाँच दस ज़्यादा ही रखना है सेचुरेशन को। तो चलिए यहाँ सेचुरेशन को भी बढ़ाते हैं, ट्वेंटी फाइव कर देते हैं यहाँ पे। ये मेरा हो चुका है। उसके बाद यहाँ से इसको टिक लगा देते हैं, सही कर देते हैं। यहाँ पे ये मेरा हो चुका है डन। उसके बाद गाइस आपको करना क्या है कि यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से मेरा स्टूडियो बन चुका है। बट मेरे स्टूडियो में आपको साइड साइड में कुछ अट्रैक्टिव सा दिख रहा होगा, कलरफुल चीज़ें। तो गाइस उसके लिए आपको करना क्या है कि आपको कोई भी कलर का पीएनजी डाउनलोड करना है। जैसे कि मैं ग्रीन और पिंक का यूज़ करता हूँ तो मैं ग्रीन और पिंक का पीएनजी डाउनलोड कर रखा हूँ। उसी तरीके से आप भी जो भी कलर का इफेक्ट लगाना चाहते हैं उसका पीएनजी आपको डाउनलोड कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे दिखाता हूँ उसके बाद आपको क्या करना है। तो गाइस उसके बाद यहाँ पे लेयर के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मीडिया वाले सेक्शन में चले जाना है और यहाँ से अपना पीएनजी को ले लेना है। तो यहाँ पे मैं अपना पीएनजी को सेव करके रखा हूँ। तो ये मेरा ग्रीन हो गया, देख सकते हैं। उसके बाद आपको फिर से वही प्रोसेस करना है। यहाँ पे फिर से लेयर में आ जाते हैं और यहाँ पे फिर से मीडिया के ऊपर क्लिक करके यहाँ से मेरा उसके बाद यहाँ पे हम चलिए पिंक वाला ले लेते हैं। तो गाइस मेरा यहाँ पे दोनों पीएनजी आ चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि सबसे पहले यहाँ पे एक पीएनजी को यूज करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे चलिए इधर से हम लगा देते हैं पिंक वाला पीएनजी। यहाँ पे साइड में कुछ इस प्रकार से मैंने लगा दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको ये वाला जो ग्रीन दिख रहा है, आप उसके बाद ग्रीन वाला पीएनजी लगाएंगे। तो उसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से इसको भी थोड़ा बड़ा कर लेंगे। बड़ा करने के बाद आपको यहाँ से इसको एडजस्ट कर लेना है। तो गाइस ये मेरा एडजस्ट हो चुका है दोनों तरफ। और गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा होगा, स्टूडियो जो है काफ़ी अच्छा दिख रहा होगा। दोस्तों यहाँ पे मैं अपने वीडियो को प्ले करके दिखा देता हूँ कि कुछ इस प्रकार से कितना अट्रैक्टिव देखने में लग रहा है। पहले के कंपैरिजन में बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप जीरो इन्वेस्टमेंट में अपना स्टूडियो को बहुत ही अच्छा तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पे आपको एक भी रुपये का एक्स्ट्रा खर्च नहीं होने वाला है। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।